Hi guys and welcome back to the channel आज मैं आपको one of the top non-IAM MBA colleges के बारे में बताऊँगी यानि कि एक ऐसा college जो IAM तो नहीं है बट वो IAM से कम भी नहीं है इस institute का नाम है एक्जिलराय आप में से जाधा तर MBA स्प्रेंट्स अल्रेडी एक्जिलराय के बारे में जानते होंगे आपको ये भी पता होगा कि इनका average package 32.7 lakhs का रहा है और top 25% की placement 46 lakhs के आसपास रही है लेकिन एक ऐसी चीज है इनके admission process के बारे में जो जाधा तर लोग नहीं जानते थे जिसकी वज़ा से मैंने सोचा कि ये वीडियो बनानी ज़रूरी है इस वीडियो में आपको एक्जलराय में एंटर करने का पूरा gateway explain किया जाएगा विच मींज कौन सा exam देना है उसकी तयारी आप कैसे कर सकते हो and finally interview rounds में क्या होता है अब वैसे तो एक्जलराय में बहुत सारे programs हैं बट दो major programs है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए which is PGDM, HRM and BM इन दोनों ही programs की eligibility बिल्कुल सेम है जिसमें कुछ points है पहला point है कि आपके पास bachelor's degree होनी ज़रूरी है bachelor's degree या तो minimum 3 साल की हो या उसके कोई equivalent हो दूसरी condition यह है कि अगर आपके पास bachelor's degree नहीं है in that case also आप eligible हो आप अपने final year में इसके लिए apply कर सकते हो लेकिन आपके जो exams हैं आपके college के final exams वो 10th of June तक complete हो जाने चाहिए जिस साल आप एक्जलराय में admission लोगे final point eligibility का है कि आपको Z exam लिखना ज़रूरी होता है एक्जलराय के लिए Z exam हर साल में January के मंथ में conduct होता है और यह सिरफ उन लोगों के लिए ज़रूरी नहीं है जो कि international students है वो Z भी दे सकते हैं और GMAT भी दे सकते हैं अब अगर अपने इन eligibility points में एक important चीज नोट की हो तो आप देखोगे कि जैसे cat या किसी और exam में condition होती है कि आपके graduation में minimum 50% marks होने चाहिए एक्जलराय या Z के लिए ऐसी कोई condition नहीं है आपके graduation 10th, 12th में कितने भी marks हो या आपके academic marks को weightage नहीं देते अगर आप इन तीनो eligibility criteria उसको meet करते हो उसके बाद आपको simply that का exam लिखना होता है and that exam के score के basis पे आपको shot list आती है that exam के score के इलावा दो और criteria जिनको ये consider करते हैं shot list के लिए उसमें पहला point होता है आपकी academic diversity यानि कि आप कौन से academic backgrounds आयो जैसे अगर कोई non engineer है कोई arts का student है तो उसको जादा weightage मिलती है दूसरा point है work experience का but relevant work experience so Excel Rai में shot list के लिए तीन चीज़े जरूरी हो गई आपके Z exam का score, आपका academic background और आपका relevant work experience इसमें से आप अपने Z exam के score पे जितना focus करते हो उतने आपके chances of selection बढ़ते हैं अब हम Z exam के बारे में कुछ points समझ लेते हैं जैसे कि जो cat exam है उसका सारा syllabus zat में भी आता है कुछ ऐसे sections हैं जो cat में नहीं आते जैसे decision making, gk और essay writing इन सारे sections में से जो essay writing का section होता है उसको next stage में consider किया गया था last year which means उसकी सिरफ interview के time पे importance थी और gk के लिए कोई भी sectional cut off नहीं थी बाकी के sections के लिए एक minimum cut off है जो आपको हर section में भी clear करनी होती है और overall भी clear करनी होती है वो मैं आपके screen पे list कर रही हूँ यह males और females के लिए vary करती है यानि कि accelerate gender diversity को भी promote करता है अब अगर आप ZAT exam की अच्छे से त्यारी करना चाहते हो तो उसके लिए आपको decision making, gk और essay writing पे अलग से focus करना पड़ता है उसके लिए मैं आपको कुछ resources बता देती हो इस वीडियो के लिए मैंने studyverse के साथ partner किया है जो कि एक बहुत बड़ा MBA coaching institute है उनका YouTube channel अगर आप check करोगे तो वहाँ उन्होंने एक free course भी बनाया था जिसका नाम है booster batch इस course में उन्होंने cat में आने वाले तीनों sections के इलावा gk और gdpi याने की interview preparation की भी अलग playlists बना रखी है तो आप अपनी gk तो यहाँ से ही prepare कर सकते हो उसके इलावा जो decision making है उसके लिए भी उन्होंने एक dedicated video अपने channel पे बना रखी है जिसमें सारे types के questions covered हैं अगर आपको उनकी teaching quality अच्छी लगती है तो उनके जो founder है Saurav जो कि खुद भी एक excel राय के alum रह चुके हैं उन्होंने आप सबके लिए एक lucrative offer निकाला है on the pen drive courses इनकी दो pen drives हैं एक cat की और एक all MBA exams की इसमें वो आपको आपके घर पे एक pen drive भीजते हैं जिसमें सारा का सारा already recorded video lectures, material, e-books याने की हर section के काफी detailed questions already available होते हैं जिनको आप अपने घर पे बैठे अपनी pace पे complete कर सकते हो इसी के साथ पे जितने भी MBA exams के mocks हैं वो भी आपको accessible होंगे in this pen drive course. सबसे पहले आप इनका booster badge check कर लो, अगर आपको teaching quality अच्छी लगती है तो आप इनका pen drive course भी consider कर सकते हो, इसका link में पिन, comment और description में add कर दूँगे. एक बार आपने ZAT exam clear कर लियो और आपके बार शॉट लिस्त आगई and that is something I wanted to share with all of you. So, Excel Rai की interview में वो आपको चार चीजों पे evaluate करते हैं. इन चारों चीजों के लिए आपको equal number of points मिलते हैं. So, जब भी आप Excel Rai के admissions के लिए तयारी कर रहे हो, इन चार चीजों पे अपने answers को base करना. इसमें पहला point होता है problem solving ability. आपको जितने भी questions पूछे जाए के बारे में सोचते हो. दूसरा point होता है holistic approach. याने कि as a manager आप जो भी solution बताओगे वो हर stakeholder का कितना ध्यान रखता है. आपके superiors, आपके subordinates, आपके customers, आपके clients, आपको जितना भी support करने वाली third parties हैं. आप कितने लोगों के बारे में सोचके वो solution बताते हो. Third important point होता है communication का. is the eagerness to grow. आपने कितनी जादा drive और enthusiasm है to grow in your life. इन चार चीजों के उपर वो decide करेंगे कि वो किस student को select करना चाहेंगे into their program. एक बार जब आपका interview भी हो जाता है, उसके बार जो final list of students बनती है, वो बनती है 5 criteria के basis पे. पहला होता है आपका interview का performance, दूसरा आपका ZAT का score, तीसरा आपका academic background, फोर्थ आपका relevant work experience and finally extra curricular achievements. इन पांचों points के basis पे उन्हें जो भी students अबसे deserving लगते हैं, जिनके points सबसे जादा होते हैं, उन्हें वो finally select करते हैं for their program. एक्जल राय की दो ब्रांचेज हैं, एक्जल राय जम शेदपूर तो सबसे बड़ा campus है और एक नया campus पे है, एक्जल राय डेली. इन दोनों ही कैंपसेज का प्लेस्मेंट इकठे होता है, याने की common process होता है, and it has been seen over the years की एक्जल राय की reputation as well as placement records have been increasing every year. So, अगर आप MBA करना चाह रहे हो और आप IEMs को target कर रहे हो, I would highly recommend की आप एक्जल राय को जरूर consider करो. It is one of those MBA colleges जो बहुत सारे लोगों के लिए एक preference होता है over many, many IEMs. So, do check out other details of this college as well. अगर आपको कोई और question हो, you can let me know in the comments. Thank you so much for watching this, guys, and all the very best.